तो पहला क्वेश्चन है मेरे को जहाँ तक ब्लूप्रिंट याद है भाई साहब तो इसमें आपका जो क्वेश्चन है वो तीन नंबर का था। इन्होंने जो है वो दो नंबर के दिए हुए हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये क्या हो रहा है? तीन नंबर में भी आ सकते हैं, दो नंबर में भी आ सकते हैं। मुद्रा के प्रयोग से वस्तु के विनिमय में सहूलत कैसे आती है? मतलब वस्तुओं के लेने देने में आसानी कैसे होती है? तो यहाँ पर सीधे सीधे आपसे वस्तु विनिमय प्रणाली के दोष पूछे हुए हैं बैकग्राउंड में मतलब घुमा फिरा के। तो आप लिख सकते हो पहला तो इससे आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की ज़रूरत खत्म हो जाती है मुद्रा के प्रयोग से। आवश्यकताओं के दोहरा संयोग की ज़रूरत जो है वो खत्म हो जाती है। दूसरा विनिमय में समय कम लगता है, मुद्रा के प्रयोग से विनिमय में समय कम लगता है। तीसरा जो एक पॉइंट था ना आवश्यक उसका आ, क्या बोलते हैं आवश्यकता में दोहरा संयोग के बाद एक और पॉइंट था ना तीन पॉइंट थे। तो मूल्यों की अभिव्यक्ति की समस्या तो मूल्यों की अभिव्यक्ति की समस्या जो है वो खत्म हो जाती है। मेरी आँखें कैसे दिख रही है? भाई मैं वीडियो बंद ही कर देता हूँ। मज़ाक चल रहा है यहाँ पर। तो तीनों चीजें हैं अगर हम मुद्रा का उपयोग करते हैं तो उससे सहूलियत कैसी हो जाती है? पहला तो आवश्यकताओं का दोहरा संयोग की ज़रूरत नहीं पड़ती है वो खत्म हो जाता है। दूसरा जो है वो समय कम लगता है वस्तु के विनिमय में। मतलब मुद्रा से मुद्रा के कारण से जो वस्तुओं का विनिमय है वो आसान हो जाता है समय कम लेता है। तीसरा जो है वो अभी बताया ना तीसरा <laughs> वहाँ की इधर जा रही उधर ही ध्यान चला गया। कोई रिपीट करेगा तीसरा क्या था? अभी जस्ट पढ़ा।
मूल्यों का कुछ था एक।
हाँ वस्तुओं का मूल्य मूल्य जो है वो जो उनका जो मूल्यांकन हो रहा था अपन देख रहे थे ना अपन को सोने के चक्कर में गेहूँ भी देना पड़ रहा है उतनी कीमत का। तो वस्तुओं का मूल्य निर्धारण सही हो पाता है वस्तुओं का सही मूल्य निर्धारण हो पाता है है ना मुद्रा के प्रयोग से। भाई ये महँगी चीज है तो ये इतनी मुद्रा की आएगी है ना। तो वस्तु मुद्रा के प्रयोग से वस्तु विनिमय में इसी प्रकार की सहूलियत आती है। मुद्रा के आधुनिक रूप कौन कौन से हैं? तो मुद्रा के आधुनिक रूप है सिक्के, कागज के नोट और चेक। बैंकों की आय के प्रमुख स्रोत कौन से हैं? बैंकों की आय का प्रमुख स्रोत ऋण पर दिए जा, ऋण पर मिलने वाला ब्याज है। बैंक कर्जदाताओं को ऋण मुहैया करवाते हैं और उसके बदले में वो उनसे मूल रकम के साथ साथ ब्याज वसूलते हैं, जिससे उनकी प्रमुख आमदनी होती है। यही लिखोगे आप। ऋण के औपचारिक स्रोत कौन कौन से हैं? ऋण के औपचारिक स्रोतों में बैंक और सहकारी समितियाँ आती हैं। ऋण के औपचारिक स्रोतों में बैंक और सहकारी समितियाँ आती हैं।
आप अगर तीन नंबर के हिसाब से और बढ़ाना चाहते हो इसमें तो ये लिख सकते हो कि ऋण के औपचारिक स्रोत में से बैंक और सहकारी समितियाँ आती हैं और इन बैंकों और सहकारी समितियों पर आरबीआई जो है वो नियंत्रण रखती है, इसलिए इनसे मिलने वाला ऋण जो है वो ज़्यादा सुरक्षित माना जाता है किसी अनौपचारिक स्रोत से मिल, मिलने वाले लोन की तुलना में, ऋण की तुलना में, है ना। थोड़ा सा बढ़ा कर लिख दिया, ये सुरक्षित समझा जाता है, अपन को पता है तो लिखो ना आप उसमें तीन नंबर के हिसाब से। ऋण के औपचारिक स्रोत कौन कौन से हैं? बैंक और सहकारी समितियाँ है, इन स्रोतों पर आरबीआई के द्वारा नियंत्रण रखा जाता है, इसलिए ऋण के औपचारिक स्रोत अनौपचारिक स्रोत की तुलना में अधिक सुरक्षित माने जाते हैं। ठीक है, अगला, विमुद्रीकरण से क्या आशय है? तो नवंबर 2016 में भारत सरकार के द्वारा 500 और 1000 के नोटों को, नोटों पर पाबंदी लगा दी गई, अर्थात ये नोट एक कागज के सिवाय कुछ नहीं रह गए। इसे ही हम विमुद्रीकरण कहते हैं। इन नोटों के बदले में नए 500 और 2000 के नोटों को बाजार में लाया गया और लोगों को पुराने नोट बैंक में जमा करने के लिए कहा गया। इसे ही विमुद्रीकरण कहते हैं, डीमोनेटाइजेशन बोलते हैं, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है ये, बहुत जरूरी है विमुद्रीकरण। मुद्रा के तीन कार्य लिखिए। तो मुद्रा के तीन कार्य, मुद्रा क्या करती है? पहला तो वस्तुओं और सेवाओं को लेने में मदद करती है। आ, दूसरा जो हम ऋण लेते हैं उसके ब्याज चुकाने में मदद करती है। तीसरा, जो वस्तुएँ लेने में समय बचाती है हमारा, है ना। चौथा, वस्तुओं का सही मूल्यांकन करती है, उनके मूल्यों का सही अंकन करती है, वस्तुओं के मूल्य का सही अंकन हो पाता है। जो वो अपन ने ऊपर देखा था ना, वही उसी को बना के बोला है मैंने। आवश्यक है दोहरे सहयोग को समझाइए। मेरे ख्याल से आपको पता है, अगर मैं इसको रटे हुए वाले का नहीं बोलूँ, समझाते हुए बोलूँ, तो यदि मुझे गेहूँ चाहिए तो सामने वाले को दूध चाहिए है, तो हम दोनों आपस में अगर ऐसी सहयोग की आवश्यकता है कि भाई हाँ मुझे दूध चाहिए था, उसको गेहूँ चाहिए था, वो वो दूध निर्माण करता था, मैं वो गेहूँ निर्माण करता था, दोनों को एक चीज़ की चीज चाहिए थी, तभी उसको हम आवश्यकताओं का दोहरा सहयोग बोलते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के तीन कार्य लिखिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बैंकों का बैंक कहा जाता है। इसके कार्य निम्नलिखित हैं। पहला, भारत में नोटों को जारी करना आरबीआई का काम है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का काम है नोटों को जारी करना, नोटों सिक्कों को जारी करना। दूसरा, बैंकों पर नियंत्रण रखना, जितने भी बैंक है ना सभी पर नियंत्रण रखना, कोई ज्यादा ब्याज तो नहीं वसूल रहा है, कोई गलत काम तो नहीं कर रहा है, सभी बैंकों पर नियंत्रण रखने का काम आरबीआई का है। तीसरा, आर्थिक गतिविधियों में सरकार को सुझाव देना, आर्थिक गतिविधियों में सरकार को सुझाव देना आरबीआई का काम है, है ना। नोट जारी करना, बैंकों पर नियंत्रित रखना, सरकार को आर्थिक सलाह देना आरबीआई का काम है।
ठीक है, याद रहेगा। सरकार को सलाह देती है कैसे कैसे काम करें। समर्थक ऋणाधार से क्या आशय समझाइए। जब बैंक ऋण मुहैया करवाते हैं, ऋण उपलब्ध करवाते हैं हमें, तो उस ऋण की अदायगी संबंधी अदायगी संबंधी को सुनिश्चित करने के लिए कि उनको ऋण का ब्याज जो सहित ऋण वापस मिल जाएगा, उसको सुनिश्चित करने के लिए वो कर्जदार से कुछ ऐसा ऐसी वस्तु को समर्थक ऋणाधार के रूप में रखते हैं जिस, जिसका लोन ना चुकाने की स्थिति में उसको बेचकर बैंक अपनी पैसों की वसूली कर सके, है ना। तो ये एग्जैक्टली आंसर नहीं बताया मैंने, थोड़ा सा डेफिनेशन देख लीजिएगा, मिल जाएगी आपको समर्थक ऋणाधार से क्या ऐसा है। लेकिन सीधी सी बात है, गिरवी रखना, बैंक अपना कर्ज वापस मिल जाएगा उसको सुनिश्चित करने के लिए लोगों से कुछ गिरवी रखवाते हैं, उसे हम समर्थक ऋणाधार कहते हैं, है ना। एग्जाम्पल सहित याद है, कल भी समझाया आज भी समझाया। बैंक कुछ गिरवी रखवाते हैं ताकि उनका कर्ज वापस टाइम पे मिल जाए, सुनिश्चित हो जाए उनको। अगर कर्जदार नहीं देता है पैसे वापस तो वो उस चीज़ को बेचकर वसूल लेंगे। औपचारिक क्षेत्र से प्राप्त ऋण की विशेषताएँ बताइए। पहला, औपचारिक मतलब बैंक और बैंक और सहकारी समितियों से हम जो ऋण लेते हैं, तो आप एक पहली लाइन में तो यही लिखोगे, बैंक और सहकारी समितियों से मिलने वाला ऋण औपचारिक ऋण कहलाता है, औपचारिक क्षेत्र से मिलने वाला ऋण कहलाता है। इसकी विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। पहला, इसकी ब्याज दरें अनौपचारिक स्रोत की तुलना में कम होती हैं। दूसरा, यह इन संस्थाओं पर आरबीआई द्वारा नियंत्रण रखा जाता है, जिससे इनसे मिलने वाला ऋण सुरक्षित होता है, कानून के दायरे में होता है। तीसरा, इन संस्था, चूँकि इन संस्थाओं पर सरकारी नियंत्रण होता है तो व्यक्ति के कर्ज जाल में फंसने की संभावना बहुत कम होती है, है ना। इन, सर, इन संस्थाओं पर सरकारी नियंत्रण होता है, इसलिए व्यक्ति के कर्ज जाल में फंसने की संभावनाएँ बहुत कम होती है। और भी मिल सकते हैं आपको पॉइंट, लेकिन ये तीन प्रमुख पॉइंट मैंने बता दिया। स्वयं सहायता समूह के तीन कार्य लिखिए। स्वयं सहायता समूह जो है वो तीन कार्य कौन कौन से हो जाएँगे? स्वयं सहायता समूह के बारे में पहले लिखना पड़ेगा। जब कोई 20 या इसमें अधिकतम 20 सदस्य होते हैं जो आपस में अपनी बचत को इकट्ठा करते हैं और किसी व्यक्ति को ऋण उपलब्ध करवाते हैं कम ब्याज दरों पर, है ना। तो पहला काम तो इनका यही है कि व्यक्तियों को अप, अपनी बचत इकट्ठा करना और उस बचत से व्यक्तियों को ऋण उपलब्ध करवाना, है ना। दूसरा काम, ये खुद अपने आप बैंक से जो है वो बिना कोई समर्थन ऋणाधार के, बिना कोई गिरवी चीज रखे हुए लोन ले सकते हैं। बैंक इनको इनकी जमा राशि पर लोन दे सकता है, है ना। दूसरा कार्य तो ये हो गया। तीसरा जो है, इन ये जब स्वयं सहायता समूह की मीटिंग होती है तो अपन ने ऑब्जेक्टिव में भी देखा, ये जो है सामाजिक मुद्दों पर, घरेलू हिंसा पर, इन सभी पे जो है वो बातचीत करते हैं। तो इनका ये भी एक कार्य है कि आपस में मिलकर जो है वो सामाजिक बुराइयों पर जो है वो बात करते हैं, उनको दूर करने के उपाय खोजते हैं। ये भी इनका कार्य है। ऋण के दो सकारात्मक प्रभाव लिखिए। जब लोन लेते हैं तो उसके सकारात्मक प्रभाव, तो व्यक्ति की आमदनी से अधिक खर्च करने की क्षमता को ऋण बढ़ाता है, है ना। ऋण क्या करता है, व्यक्ति की जितनी आमदनी होती है उससे अधिक खर्च करने की क्षमता को ऋण बढ़ा बढ़ाता है, पहली बात तो। दूसरा पॉइंट क्या बोल सकते हैं अपन, दूसरा पॉइंट ये लिख सकते हैं कि किसी व्यक्ति के विकास में, मतलब वो आगे बढ़ने में, आर्थिक रूप से आगे बढ़ने में ऋण एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं, है ना। क्योंकि अगर वो रिस्क लेता है और लोन लेकर कोई बिजनेस शुरू करता है तो हो सकता है बिजनेस ग्रोथ कर जाए और उसको फायदा हो जाए। तो व्यक्ति के आर्थिक विकास में ऋण एक सकारात्मक भूमिका अदा करते हैं, है ना। दो कार्य बोलने थे। ग्रामीण बैंक के संस्थापक कौन है, इन्हें कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये सेंटेंस अभी पढ़ा था अपन ने। यूनुस, क्या नाम था उनका, कोई कोई याद हो गया है क्या? यूनुस, मोहम्मद यूनुस,
मोहम्मद नु- यूनुस।
बस यूनुस, आगे नहीं है खान वगैरह कुछ?
नहीं, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस।
अच्छा, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस जो थे वो ग्रामीण बैंक के संस्थापक थे और इन्हें 2006 में शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अतिरिक्त मुद्रा वाले लोगों और जरूरतमंद लोगों के बीच बैंक किस तरह से मध्यस्थता करते हैं? तो अतिरिक्त मुद्रा वाले लोगों से और जरूरतमंद लोगों के बीच बैंक किस किस तरह से मध्यस्थता करते हैं? जिनके पास अतिरिक्त पैसे हैं वो अपने पैसे बैंक में जमा करते हैं। बैंक उस पैसे को जिन व्यक्तियों को लोन की जरूरत है, कर्ज की आवश्यकता है, उन व्यक्तियों की आ, उनको जो है ऋण के रूप में उपलब्ध करवाते हैं। ऋण देने वाले व्यक्ति से ये लोग बैंक जो है वो ब्याज वसूलते हैं और उस उस ब्याज से जिन व्यक्तियों ने पैसा जमा किया था उन लोगों को ब्याज देते हैं। तो ये भी डायग्राम वाला अगर याद आ रहा होगा तो बहुत अच्छे से लिखा हुआ है। जिनके पास अतिरिक्त पैसे थे उनसे पैसे जमा, एक तरह से मालूम ये थोड़ा सा अटपटा भी लगता है थोड़ा सा उस डायग्राम को देखकर। जो व्यक्ति यहाँ पर थे वो छोटे छोटे बहुत सारे ग्रुप में थे, वो अपनी सेविंग जो है वो छोटी छोटी बचत करके बैंक में जमा करते हैं, वो बैंक में जमा करते हैं। और बैंक जो है, जो बड़े बड़े व्यापारी रहते हैं ना, धन्ना सेठ रहते हैं, उनको जो है वो ये ऋण, इनसे पैसे लिए इन्होंने इन्होंने छोटी छोटी रकम जमा करी, इनके पास लाखों करोड़ों रुपए हो गए, इनने कर्जा किसको दे दिया, इनको दे दिया। और इनसे जो है वो ब्याज वसूलते हैं, थोड़ा खुद रखते हैं और थोड़ा जो है इन लोग को पकड़ा देते हैं। ये डायग्राम आया था ना, तो अजीब सा लगता है ना कि गरीबों से इतने सारे छोटे छोटे रूप में इतने सारे लोग पैसे वसूलते हैं और इनको लोन नहीं देते। लोन किसको देते? बड़े लोगों को, बड़ी कंपनियों को। वो लोग लोन ले लेते हैं मस्त, और फिर उसके बाद जो है अब वो ब्याज भी तो चुका रहे हैं। लेकिन अगर खुद सोचो, अब इन लोगों को तो है ना इतनी जरूरत है, जो गरीब क्षेत्र से लोग आते हैं उनको लाखों करोड़ों रुपए की जरूरत कहाँ है बिजनेस स्टार्ट करने की, उनको जरूरत है, वो चुका सकते हैं। एक्चुअली में ये लोग ज़्यादा रिस्क भी ले रहे हैं, लेकिन फ़ायदा भी तो कमा रहे हैं फिर। खैर आगे आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार से मध्यस्थता करते हैं ना, वो अतिरिक्त मुद्रा वाले लोगों से पैसे लेते हैं और जिनको लोन की आवश्यक, ज़रूरतमंद लोगों को जो है वो ऋण उपलब्ध करवाते हैं और ज़रूरतमंद लोगों से ऋण के बदले में ब्याज वसूलते हैं और उस ब्याज को जो है वो उन लोगों को देते हैं जिन्होंने पैसा जमा किए थे। इस प्रकार से मध्यस्थता करते हैं। ऋण की शर्तों का वर्णन कीजिए। तो जो ब्याज दर होती है वो, समर्थन ऋणाधार जो है वो, और किस रूप में लोन लौटाया जाएगा, ये ऋण की शर्तें हैं। तीन शर्तें हैं ऋण की। पहला कौन सी है? पहली है कि मैं अभी बोल के तुरंत भूल जा रहा हूँ, पता नहीं क्या हो रहा है, माइंड डाइवर्ट हो रहा है, इसी को बोलते हैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाना। तीन ऋण की शर्तें हैं। पहला, ब्याज दर कितने परसेंट पे आपको ब्याज देना है उस पर, पहली शर्त तो ये है ब्याज दर का निर्धारण। दूसरी शर्त है समर्थन ऋणाधार, गिरवी क्या चीज रख रहे हो आप। तीसरी शर्त है, क्या हो रहा है भाई आज, अभी मैंने बोली जस्ट तीसरी शर्त और भूल गया हूँ। पहला ब्याज दर, दूसरा गिरवी क्या रख रहे हो समर्थक मूल ऋणाधार, और हाँ तीसरी कर्ज किस रूप में लौटाओगे, किस मोड से, किस माध्यम से लौटाओगे, कैश दोगे, चेक दोगे, ईएमआई कटवाओगे, क्या काहे से कटेगी ईएमआई, चेक से कटेगी, अपने आप कट जाएगी, ऑटो डेबिट करो, तो किस रूप में वो लोन ऋण वापस चुकाया जाएगा, वो भी ऋण की शर्त में आता है। तो तीन शर्तें होती हैं। मांग जमा को मुद्रा क्यों समझा जाता है? मांग जमा मतलब चेक को मुद्रा क्यों समझा जाता है, चेक के द्वारा भुगतान कैसे होता है? उफ, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। अच्छा एक बात बताओ, अभी तक तुम पंद्रह क्वेश्चन पढ़ चुके हो, टोटल तीस क्वेश्चन है। इन पंद्रह क्वेश्चन में से कोई सा ऐसा क्वेश्चन है जो समझ में ना आया हो कि यार ये एकदम से आ जाएगा तो समझ में नहीं आएगा, कोई भी ऐसा है क्वेश्चन या फिर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा? अभी भी मीना को समझ में नहीं आ रहा?
भैया विमुद्रीकरण क्या से क्या से है?
ठीक, आ, मीना अब आ रहा है समझ, ठीक है, बढ़िया है।
भैया मुझे आ गया समझ।
क्योंकि पहली बार पढ़ा ना वो चैप्टर, तो वो बैंक लोन ऋण दे रहे हैं, उसी को लोन बोल रहे हैं, ईएमआई पढ़ रहे हैं, इतने सारे नए नए शब्द सुन के कोई भी घबराएगा पहली बार, जाहिर सी बात है, है ना। विमुद्रीकरण आज पढ़ा अपन ने, डीमोनेटाइजेशन बोलते हैं। 2016 में सिंपल सा याद रखो, मोदी जी प्रकट हुए टीवी पे, बोलते पाँच सौ हजार के रुपए के नोट बंद, अब नहीं चलेंगे बारह बजे के बाद ये नोट। तो फिर क्या करेंगे जो हमारे घर में रखे हुए हैं, तो बोले एक महीना दे रहे हैं, अपने नोट लो और बैंक में जाके जमा करे आओ, आपको उसके बदले में नए नोट मिल जाएंगे। ये विमुद्रीकरण है, सिंपल सी बात। तो सरकार को अधिकार है, वो कभी भी नोट बंद कर सकती है, और किया सरकार ने 2016 में, नवंबर 2016 में, शायद 16 नवंबर ही डेट थी, 8 नवंबर थी, मेरे को याद नहीं है। अ, वो आठ बजे रात का आठ बजे सोलह तारीख ऐसा लफड़ा है ना, तो उसके कारण से कंफ्यूजन हो जाता है। तो जहाँ तक सोलह नवंबर की डेट थी, अगर आपको भी याद नहीं रहा, नवंबर 2016 लिखो, प्रधानमंत्री जी ने सारे पाँच सौ और हजार के नोटों को बंद कर दिया, इसे ही विमुद्रीकरण बोलते हैं, है ना, डीमोनेटाइजेशन। तो अब देखते हैं मांग जमा को मुद्रा क्यों समझा जाता है, क्योंकि मांग जमा जो है वो हमारी ही रकम होती है, जो आ, हमारे ही पैसे जो है वो बैंक में जो जमा होते हैं, मांग जमा के द्वारा उसी बै, उसी बैंक उसी पैसे को हम बैंक को बोलते हैं, सॉरी दो मिनट। मांग जमा क्या होता है? हमारे जो पैसे बैंक में जमा है, हम बैंक को एक कागज पर किसी व्यक्ति का नाम लिख कर देते, आदेशित करते हैं कि फलाने व्यक्ति को इतने रुपए मेरे खाते से अदा कर दिए जाएं। क्योंकि बैंक वो व्यक्ति को मेरे कहने पर पैसे दे रहा है, तो ये एक प्रकार की मुद्रा ही हुई, है ना। ये मैंने प्रैक्टिकल वे में आपको समझाया, है ना। मांग जमा मतलब चेक, मेरे खाते से मैं बैंक को लिख के दे रहा हूँ कि भाई इतने, इस व्यक्ति को इतने रुपए मेरे इस खाते से दे दिए जाए। इसीलिए ये जो है एक प्रकार की मुद्रा ही है। चेक द्वारा भुगतान कैसे होता है? चेक चेक एक कागज होता है जिस पर खाता धारक का खाता नंबर लिखा होता है और जिस व्यक्ति को पैसे दिए जाने उसका नाम और कितनी रकम दी जानी है वो लिखा हुआ होता है। उस, उसे चेक कहते हैं। और इस चेक के माध्यम से खाता धारक जिसका खाता है वो बैंक को आदेशित करता है कि चेक पर लिखे हुए नाम के व्यक्ति को उक्त मुद्रा देने का, उसके खाते से, खाता धारक के खाते से लिखी हुई मुद्रा देने का कष्ट करे, है ना। तो जैसे ही वो चेक डाला जाता है, जिस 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 व्यक्ति को दे दिया जाता है वो अपने बैंक में डालता है, तो खाता धारक के बैंक से जो व्यक्ति का नाम लिखा हुआ उसके बैंक में वो पैसे भेज दिए जाते हैं, है ना। तो मेरे ख्याल से चेक से भुगतान पता तो है तुमको कैसे करते हैं। मान लीजिए मैंने आपको चेक दिया तो मैंने अपने बैंक को बोल के रखा कि फलाने व्यक्ति को, अब जैसे मान लो उदाहरण के लिए मैंने आ, मीना को चेक दिया पाँच सौ रुपये का, तो उस पर चेक पाँच सौ रुपये मीना का नाम लिख दिया, पाँच सौ रुपये लिख दिए, उसमें मेरा खाता नंबर लिखा हुआ होगा। अब मीना जाएगी अपने बैंक में और वो चेक डिपॉजिट कर देगी। तो आ, मैं वो इसका बैंक जो है मेरे बैंक को कांटेक्ट करेगा कि आपको फलाने व्यक्ति ने इतने रुपये देने का वादा किया है इसको। तो मेरा बैंक क्या करेगा, फट से मेरे अकाउंट से वो चेक देखेगा वो, और मेरे अकाउंट से वो पैसे क्या कर देगा, मीना के बैंक में डायरेक्ट भेज दिए जाएंगे, है ना। ऐसे ही होता है। औपचारिक क्षेत्र और अनौपचारिक क्षेत्र के बीच प्रमुख, ये अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे से करके जाना। औपचारिक ये बहुत आपको पता होना चाहिए, है ना। देखो जो अपन ने ऊपर पढ़ा है ना बस वही लिखना है, तीन चार अंतर प्रमुख अंतर है। पहला तो औपचारिक क्षेत्र और अनौपचारिक क्षेत्र बोलते किसको है, तो औपचारिक में आते हैं जब ऋण जो है आ, आ, ऋण जो है बैंक और सहकारी समितियों से लिया जाता है तो उसे हम औपचारिक क्षेत्र बोलते हैं, औपचारिक क्षेत्र बोलते हैं। अनौपचारिक क्षेत्र में ऋण किससे लिया जाता है? साहूकार, जमींदार, रिश्तेदार, नियोक्ता आदि से जब ऋण लिया जाता है तो उसे हम अनौपचारिक क्षेत्र बोलते हैं। इसमें ब्याज दर कम होती है, इसमें ब्याज दर अधिक होती है, इस पर आरबीआई का नियंत्रण रहता है, इस पर कोई नियंत्रण नहीं होता है, इसमें व्यक्ति कर्ज जाल में नहीं फंसता है, इसमें व्यक्ति कर्ज जाल में फंस जाता है, है ना। फिर से एक बार, औपचारिक क्षेत्र से ऋण कहाँ से मिलता है? बैंकों और सहकारी समितियों से मिलता है। अनौपचारिक क्षेत्र में ऋण कहाँ से मिलता है हमको? साहूकारों, जमींदारों, नियोक्ता आदि से मिलता है। इसमें ब्याज दरें कम होती हैं, इसमें ब्याज दरें अधिक होती हैं। इसमें आज पता नहीं क्या हो रहा है, मैं बोलते बोलते रुक जा रहा हूँ। एक बार मैं बोल दे रहा हूँ, फिर उसके बाद वैसे कि वैसे नहीं बोल पा रहा हूँ। इसमें आरबीआई का नियंत्रण रहता है, इस पर कोई भी नियंत्रण नहीं रहता। इसमें व्यक्ति कर्ज जाल में फंस सकता है, इसमें कर्ज जाल में नहीं फंसता है है ना। एक और लिख सकते हो, अनौपचारिक क्षेत्र में जो समर्थक ऋणाधार होता है वो ना के बराबर होता है, क्योंकि ब्याज दरें उच्च होती हैं। औपचारिक क्षेत्र में समर्थक ऋणाधार बहुत ज़्यादा माना जाता है क्योंकि ब्याज दरें कम होती हैं, है ना। ये पॉइंट लिख सकते हो। इसमें ब्याज दरें अधिक होती हैं और जो समर्थक ऋणाधार होता है वो कम होता है अनौपचारिक क्षेत्र में। और इसमें जो है वो ब्याज दरें कम होती हैं तो समर्थक ऋणाधार जो है वो अधिक होता है। विकास में ऋण की भूमिका को समझाइए। अब किसी व्यक्ति के केस में समझाना है या देश के केस में समझाना है, दोनों के क्या कंपनी के केस में समझाना है, तो आप तीनों के, अच्छा उन्होंने लिखा हुआ है विकास में ऋण की भूमिका को समझाइए, तो आप किसी भी केस में जो है वो समझा सकते हो, तीनों को लेकर कॉमनली लेकर समझा सकते हो कि किसी भी देश, व्यक्ति या कंपनी के लिए विकास करना है, अगर डेवलपमेंट करना है तो उसकी जितनी आमदनी है, ऋण उसको उसकी आमदनी से अधिक खर्च करने की क्षमता प्रदान करते हैं, है ना। तो व्यक्ति अपनी क्षमता से अधिक आगे फ्यूचर भविष्य का देखते हुए अपनी क्षमता से अधिक जो है वो खर्च कर पाता है। इसी कारण से उसका जो है वो विकास जो है, डेवलपमेंट जो है वो हो पाता है। जैसा कि जूते वाले केस में देखा था अपन, वो अंकल ने जो है जूते बनाया था, बड़ा ऑर्डर मिला था उन्होंने, तो कच्चे माल वाले व्यक्ति से बोला एक महीने बाद ले लेना आप पैसे, और एडवांस पहले से ले लिया, तो एडवांस से जूते बनाए, फट से एक महीने में माल डिलीवर किया और जो पैसे मिले थे उससे तुरंत कच्चे माल वाले को दिए और प्रॉफिट भी कमा लिया अच्छा खासा, है ना। तो उससे क्या हुआ, उनको कुछ प्रॉफिट हो गया, मतलब फायदा हुआ ना ऋण लेने से, है ना। तो उनका वो पैसे का क्या करेंगे, फिर अपना बिजनेस और आगे बढ़ा लेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक अन्य बैंकों की गतिविधियों को किस प्रकार नजर रखता है, ये जरूरी क्यों है? अच्छा क्वेश्चन है, आंसर तो पता है लेकिन मन से बनाना पड़ेगा, मतलब डिटेल तो पता है ना। क्वेश्चन पूछा अन्य बैंकों की गतिविधियों किस प्रकार नजर रखता है, तो अपन इसमें लिखेंगे भारतीय रिजर्व बैंक लगातार बैंकों को आदेश आदेशित करता रहता है, निर्देशित करता रहता है, अलग-अलग आदेशों के द्वारा निर्देशित करता रहता है, अलग-अलग आदेशों के द्वारा, जिसके कारण से बैंक जो है वो कोई इलीगल काम, मतलब गैर संवैधानिक कार्य तो नहीं कर रहे हैं, उस पर वो नियंत्रण रखता है, आदेश समय समय पर आदेश पारित कर कर, है ना, उस प्रकार से नियंत्रण रखता है। ये ज़रूरी क्यों है? ये ज़रूरी इसलिए है क्योंकि अगर नियंत्रण नहीं रखा जाएगा तो बैंक जो है वो अनौपचारिक स्रोत की तरह ही लोगों से ज़्यादा पैसे वसूल सकते हैं, उनकी जो लोग पैसे जमा कर रहे हैं उसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए जो है वो इसका इन पर नज़र रखना ज़रूरी है। बैंकों में निक्षेप किस प्रकार किया जाता है, ये लोगों के लिए किस प्रकार उपयोगी है?
बैंकों में निक्षेप मतलब जमा राशि किस प्रकार की जाती है और ये लोगों के लिए ज़रूरी क्यों है? तो बैंकों में निक्षेप जो है ज़्यादातर जो लोगों की बचत होती है वो अपनी बचत राशि जो है वो बैंकों में निक्षेप के रूप में जमा करते हैं और इस जमा राशि पर बैंक लोगों को ब्याज मुहैया करवाते हैं, ब्याज उपलब्ध करवाते हैं। और वो ब्याज, ज़ाहिर सी बात है आप घर में रखोगे वो पैसे तो आपको ब्याज नहीं मिलेगा, अपने आप नहीं बढ़ेंगे। बैंक में आपको कुछ परसेंट ब्याज मिलेगा, इसलिए लोगों के लिए ये उपयोगी है है ना। बैंकों में जमाओं को प्रोत्साहित करने के नए तरीके क्या हैं? मैं इसको अभी यहीं रोक रहा हूँ क्योंकि दस क्वेश्चन बाकी हैं। बोलते बोलते थक गया हूँ बहुत ज़्यादा, सुबह से बोल रहा हूँ, तो थोड़ा सा अभी यहीं रोक रहा है। कल इसको कंटि मतलब कंटिन्यू करके ख़त्म करेंगे चैप्टर, थोड़े से ऑब्जेक्टिव इंटरनेट के देखेंगे और फिर नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आ, अभी जो है वो आ, कितने चैप्टर बाकी हैं एक बार दो मिनट देखें। ये तीसरा चल रहा है ना, दो मिनट ब्लू प्रिंट खोल लूँ एक बार। वैश्वीकरण और भारतीय व्यवस्था दो नंबर का क्वेश्चन आना है और वो एक एक ही चैप्टर बचा हुआ है बस, वैश्वीकरण और आर्थिक अर्थव्यवस्था, जिसमें से दो नंबर का एक क्वेश्चन आना है, तो ये कंप्लीट हो जाएगा अपन का, बस एक पोर्शन बचेगा बस। फिर कौन सा वाला, हिस्ट्री वाला। चलो अच्छा चल रहा है रिवीजन, मतलब सोशल में इतना ज़्यादा पीछे नहीं है अब। सिविक्स मैंने क्लास में पढ़ा दी है। चलो तो ठीक है, फिर आज की क्लास यहीं रोकते हैं। उम्मीद है आप कुछ लोग आप लोगों ने कुछ नया सीखा होगा आज भी। अपन ने क्वेश्चन आंसर जो कल बाकी रह गए थे वो आज कुछ नया सीखने को मिल गया होगा, है ना। कल सुबह सात बजे मिलते हैं आर क्लास में। आज के लिए इतना ही, बाय, गुड नाइट, जय गुरुदेव सभी को।